कहानी बुद्ध की बहुत समय पहले एक समय का ज्यात नहीं था, भारत के उत्तरी किनारे में कपिलवस्तु नामा के गाव में एक बड़ा ही अद्भुत आत्मा उत्पन हुआ था, उसका नाम सिध्धार्थ था, सिध्धार्थ के पिता राजा शुद्धोधन थे और माता महम थी, सिध्धार्थ को बचपन से ही बड़े ज्यानी और ध्यानी बनाने का संकल्प था, उनके पिता ने इसके लिए सभी सुक और सामरिधी को उनके चारों ओर से हटा दिया, सिध्धार्थ को यह सब देखकर एक सबल मन की प्राप्ती हुई, एक दिन, वे अपने पालकों क साथ गाव के बाहर घूमने गए, वहां उन्होंने अपनी आंखों को दो अलग-अलग प्रकार के दुखों और संघर्षों का सामना करते हुए एक बूटे के नीचे एक प्राणी को बैठे हुए देखा, सिध्धार्थ ने पूछा, यह कौन है और वह क्यों ऐसा है? उनके सन्यासी के पास ले जाने का निरनय किया. उनका पिता इससे संतुष्ट नहीं थे, लेकिन सिध्धार्थ के संकल्प को देख कर उन्होंने उन्हें उस सन्यासी के पास भेज दिया. सिध्धार्थ ने उस सन्यासी से बहुत कुछ सीखा, उसका दर्शन करने के बाद, उन्हो उन्होंने बहुत समय तक ध्यान और तपस्या की और अंत में निर्वान का प्राप्ती किया। उन्होंने संसार के दुख को देखा और उसके समाधान के लिए एक नया मार्ग दिखाया। उन्होंने अपना जीवन जनता की सेवा में समर्पित किया और अपने उपदेशों से लाखों लोगों को मार्ग दर्शन किया। उनकी यात्रा ने उन्हें बहुत सम्मान और प्रशंसा का सामना करवाया, लेकिन उनके मन में सिर्फ एक ही चाह थी, मानवता की सेवा। आज भी बुद्ध के उपदेशों की रोशनी हमें सही मार्ग पर चलाती है और हमें अन्याय और अधर्म के खिलाफ लड़ने की प्रेर्णा प्रदान करती है। उनकी यात्रा ने हमें यह सिखाया की जीवन में सुक और सम्रिध्धी का सच्चा मूल्य सेवा में होता है।